Hello friends, welcome to Flying Civic. तो आज थ्री स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे जो कि मिड कैप कैटेगरी से है एंड आने वाले शॉर्ट टर्म में अच्छे गेन आपको दे सकते हैं। फर्स्ट स्टॉक है सोलारा एक्टिव फार्मास। तो ये स्टॉक अभी करंटली 1767 पे ट्रेड कर रहा है एंड इस स्टॉक का पी 28 है एंड इंडस्ट्री का पी 26 है। मीन्स ये इंडस्ट्री पी के लगभग बराबर ही प्राइस में अवेलेबल है। मीन्स ना तो ज़्यादा ये स्टॉक महंगा है अपने इंडस्ट्री के कंपैरिजन में, ना ही सस्ता है। अगर लास्ट वन ईयर के रिटर्न की बात करें तो इस स्टॉक ने 231 परसेंट के रिटर्न दिए हैं। जहां 1 जून 2020 को ये स्टॉक पाँच सौ तैंतीस रुपये में ट्रेड कर रहा था, वहीं इसकी 28 मई की क्लोजिंग सत्रह सौ सत्तर रुपये है। अगर इसकी इसकी बिज़नेस की बात की जाए तो ये एपीआई में काम करता है एंड एपीआई में सारी वैल्यू चेन में ये कंपनी जो है काम करती है, like manufacturing, production, processing, formulating, sale, import, export, merchandising, distributing, trading and dealing in API. तो एपीआई से रिलेटेड सारे तरीके के काम ये कंपनी करती है और इस्टेब्लिश्ड प्लेयर है ये एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स बनाने में। पांच इनके मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं इंडिया में, 25 सक्सेसफुल यूएस एफडीए ऑडिट कर चुके हैं ये, टू आर एन डी सेंटर्स है and 150 plus D M F fillings है इसकी। अगर सेल्स एंड मार्जिन की बात करें तो वो लगातार पिछले चार सालों से इम्प्रूव हो रहे हैं। सेल्स जहां 2018 के अंदर 521 करोड़ की थी, वही सेल बढ़ के लगभग तीन गुना हुई है एंड मार्च 2021 में ये सेल 1617 करोड़ की हुई है। अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो वो भी लगातार इंक्रीज़ हो रहा है, जहां 2018 में ये 11 परसेंट था, देन 15 परसेंट हुआ, फिर 20 percent and currently it is 24 percent. And friends 24 percent के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी हायर लेवल पे होते हैं एंड कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी की जो कैपेबिलिटी है वो बढ़ जाती है। एंड कंपनी ने अभी रिसेंटली अपना डेट भी कम किया है, जो कि 700 करोड़ का हुआ था, उसे घटा के 530 करोड़ किया है। नेट प्रॉफिट भी कंपनी का इंक्रीज हो रहा है, जहां 2018 में कंपनी का नेट प्रॉफिट जीरो था, वो 2019 में 60 करोड़ हुआ, देन 2020 में 115 करोड़ और 2021 में नेट प्रॉफिट 221 करोड़ का नेट प्रॉफिट आया है, जो कि काफ़ी शानदार है। एंड जीरो से 221 तक पहुंचना फ्रेंड्स कंपनी के अंदर काफ़ी, कंपनी के जो मैनेजमेंट के अंदर काफ़ी कैपेबिलिटीज़ दिखती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर्स के पास ओनली 44 परसेंट का स्टेक है, देन एफ आई आई के पास 13 परसेंट, डी आई आई के पास 3.98 परसेंट एंड पब्लिक के पास 38 परसेंट का स्टेक है। तो ये था फर्स्ट स्टॉक इस कैटेगरी में। एंड सेकंड स्टॉक है वरुण बेवरेजेस लिमिटेड, जिसे वी बी एल भी कहते हैं। इसका करंट मार्केट प्राइस है एक हज़ार आठ रुपये। स्टॉक का जो पी है सेवेंटी टू रुपीज़ है एंड इंडस्ट्री का P thirty nine rupee thirty nine है। तो ये अपने इंडस्ट्री के एवज में थोड़े महंगे वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। वरुण बेवरेजेस का अगर आप लास्ट वन ईयर का रिटर्न देखेंगे तो 62 परसेंट का रिटर्न दिया है, जो कि काफ़ी शानदार रिटर्न है।
Business देखें तो ये Pepsi associated with PepsiCo since 1990 and is a key player in beverage industry. Beverage industry के अंदर की प्लेयर है एंड पेप्सिको के साथ ये एसोसिएटेड है and one of the largest franchise of PepsiCo in the world. पूरे वर्ल्ड में ये पेप्सिको की सबसे बड़ी फ्रेंचाइजी है। पार्ट ऑफ आरजे कॉरपोरेशन का पार्ट है, जिसकी franchise Pizza Hut, KFC, Cream Bell जिनके पास इनकी फ्रेंचाइजी है, वही है ये Varun beverages. Improving sales and margin, same story है इसके अंदर भी फ्रेंड्स, जैसे कि हमने पिछले स्टॉक में देखा था। जो सेल्स है वो लगातार बढ़ रही है। मार्च 2015 से आप देखोगे तो सेल लगभग डबल हुई है कंपनी की एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है जो कि कंसिस्टेंट है, 19% से एक बार 21% तक गए थे, लेकिन करंटली 19% पे ही ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। Profit growth of 30.02% C A R, C A G R over last five years. Company ने 30% सी ए जी आर रिटर्न दिए हैं इन प्रॉफिट के अंदर लास्ट फाइव ईयर्स कंटिन्यूअसली, जो कि एक काफ़ी अच्छा पॉइंट है। कंपनी के नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज हो रहे हैं, जहां 2016 में कंपनी का नेट प्रॉफिट 42 करोड़ था ओनली, वो बढ़ के लगभग 2021 में 10 गुना हुआ है, जो कि 403 crore T T M means trailing 12 month का ये नेट प्रॉफिट है। जब ये कंप्लीट 2021 फाइनेंशियल ईयर का आएगा तो वो अराउंड अगर 420 का आता है तो लास्ट पाँच साल में इसका जो नेट प्रॉफिट है वो 10 गुना होता है। ऐसे में शेयर प्राइस के भी भाव बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो प्रमोटर्स के पास काफ़ी अच्छी होल्डिंग है, 66.4% की होल्डिंग प्रमोटर्स के पास है। Then F I I के पास 20%, डी I I के पास 5.9% की होल्डिंग है एंड, एंड पब्लिक के पास ओनली 7.42% की होल्डिंग है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसके जो कंप्लीट शेयर्स हैं ऑलरेडी स्ट्रांग प्लेयर्स के पास है, जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उनके पास ओनली 7% स्टेक है। थर्ड स्टॉक इस कैटेगरी के अंदर है गुजरात गैस, जिसका करंट प्राइस है five hundred and ten rupees. Stock का पी है थर्टी रुपीज़, जबकि इंडस्ट्री का पी है सेवेंटी फाइव पॉइंट नाइन रुपीज़। तो ये अपने इंडस्ट्री के मुकाबले काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे करंटली अवेलेबल है। गुजरात गैस के अगर लास्ट वन ईयर के रिटर्न देखे जाए तो 1 जून 2020 को इसका प्राइस था टू हंड्रेड फोर्टी फाइव रुपीज़, जो कि बढ़ के हुआ है पाँच सौ दस रुपये। मीन्स इसने 108% के डिसेंट रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को दिए हैं। Business इसका देखा जाए तो ये एंड टू एंड ये गैस की सप्लाई करती है, engage in natural gas business in India. Natural gas business involve distribution of gas from sources of supply to centre of demand and to the end customers. End customers को भी देते हैं और जहाँ जहाँ इनकी डिमांड्स होती हैं वहाँ भी सप्लाई करते हैं। Return on equity and return on capital employed की बात करें तो रिटर्न ऑन इक्विटी मीन्स कि जो शेयर होल्डर्स का पैसा है उस पर जो कंपनी है कितना रिटर्न जनरेट करके देती है उसे रिटर्न ऑन इक्विटी कहते हैं। तो वो 43 है, जो कि काफ़ी अच्छा है। जनरली 25% से ऊपर का रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छा माना जाता है।
अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें, जो कि टोटल कैपिटल कंपनी ने एम्प्लॉय कर रखी है, लाइक शेयर होल्डर की कैपिटल भी जिसमें इंक्लूडेड होती है, प्लस अगर कंपनी ने कोई लोन ले लोन ले रखा है, शॉर्ट टर्म बोरोइंग है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, सारी इंक्लूड करके अगर कंपनी उन सारे पैसे पे जितना रिटर्न देती है in the form of percentage, उसे आर ओ सी कहते हैं। ये 29 परसेंट है एंड 25 परसेंट से ऊपर का आर ओ सी काफ़ी अच्छा माना जाता है। सेम स्टोरी थर्ड स्टॉक में भी आपको कंटिन्यू देखने को मिलेगी। सेल्स के मार्जिन इंप्रूव हो रहे हैं, लाइक सेल जो 6000 करोड़ की थी 2016 में, वो बढ़ के 9000 करोड़ की हुई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो 12 परसेंट के थे वो बढ़ के 22 परसेंट है, जो कि काफ़ी अच्छा है। जो प्रॉफिट ग्रोथ है कंपनी ने लास्ट फाइव ईयर में 21 परसेंट सी ए जी आर से दी है, जो कि काफ़ी डिसेंट रिटर्न है। कंपनी का नेट प्रॉफिट भी इंक्रीज हुआ है। 2016 में जहां 190 करोड़ था, वो 2021 में बढ़ के अराउंड 1200 करोड़ हुआ है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर्स के पास 60 परसेंट शेयर है, F I I and D I के पास मिला के अराउंड 15 परसेंट का स्टेक है एंड रिमेनिंग जो 23 परसेंट है वो पब्लिक के पास है। तो ये थे दोस्तों तीन स्टॉक जो कि आपको शॉर्ट टर्म में भी अच्छे रिटर्न दे सकते हैं, प्लस अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड करते हैं तो भी काफ़ी अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। Thank you for watching this video and channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें।